विराद कोली के T20 टीम से कप्तानी छोड़ने के एलान के बाद अब रोहिस सर्मा नहीं बलके रिशब पंद बनेंगे भारतिये T20 टीम के कप्तान जी हाँ दोस्तों क्या है पूरी खबर बताएंगे आपको इस वीडियो में आगे लेकिन उससे पहले अगर आप भी है टीम इंडिया के फैन तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दिजे साथी चैनल पर मैं हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को आल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें जिससे हमारी अगले आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिपिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके भारतिय क्रिगेट टीम के कप्तान विराट कोली ने टी ट्वन्टी विस्वकप के बाद इस फॉर्मेट की कप्तानी चोड़ने की घोसना कर दी है गुरू आर सोलर सितंबर की स्याम को उन्होंने सोचल मिडिया पर अपने इस फैसले की जानकारी दी है टी ट्वन्टी विस्वकप के बाद भारतिय टीम की इस फॉर्मेट की कप्तानी कौन समालेगा इसको लेकर सायध ही किसी के अंदर सवाल हो हालाकि इस रेस में रोहित सर्मा का नाम सबसे आगे है रोहित को काफे समय पहले से ही T20 टीम का कप्तान बनाय जाने की मांग की जा रही है पूरू दिगजों ने भी विराट कोली की जगे रोहित सर्मा को इस पॉर्मेट की कप्तानी दिये जाने की वकालत कचुके है इसकी वज़ा है घरेलू T20 लिग यानी IPL में उनकी सांदार कप्तानी रोहित सर्मा इस समय 34 साल के हो गए है और रोहित सर्मा की बढ़ती उम्र उनकी कप्तानी की रास्ते में कहीं रोडा न बन जाए लेकिन दोस्तो अब ऐसी खबरे भी सामने आ रही है कि भारती T20 टीम की कप्तानी रिसब पंत के हाथों भी सोपी जा सकती है अब देखना होगा कि रोहित सर्मा या रिसब पंत कौन करेगा भारत की T20 टीम की गप्तानी ये तो आने वाला समय ही बताएगा लेकिन दोस्तो आप अपनी राय इस पर देना बिल्कुल भी ना भूलें आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो जादा ज्यादा लोगों तक सेयर कीजिए साथी क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें अपना भूले समय देने के लिए धन्यवाद